नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत बड़ी अपडेट जो कि दोस्तों SSC की तरफ से है। तो दोस्तों SSC ने जून के महीने में, मतलब पूरे जून के महीने में 1 जून से लेकर 30 जून तक कोई भी उनकी जो परीक्षाएं स्थगित की गई थी कोरोना वायरस के कारण, उनके लिए कराने में असमर्थता जाहिर की है। तो जानते हैं दोस्तों पूरी खबर डिटेल में, वीडियो में बने रहें एंड तक। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो यह है दोस्तों पूरी खबर, जून में SSC नहीं करा पाएगा परीक्षा, ठीक है। तो SSC की तरफ से जो भी परीक्षाएं हैं, जैसे कि जेई है, उसके बाद में SSC CHSL है और उसके बाद में दोस्तों स्टेनो है, काफ़ी सारी ऐसी परीक्षाएं हैं जो मार्च और अप्रैल के महीने में, मई के महीने में मतलब कराई जानी थी। तो SSC ने इन परीक्षाओं के लिए कोरोना वायरस के कारण स्थगित कर दिया था कुछ टाइम के लिए। लेकिन अभी आप देख रहे हैं कि पूरा देश धीरे-धीरे नॉर्मल स्थिति में आ रहा है, मतलब लॉकडाउन खुल रहा है। लेकिन SSC ने बोला है कि हम जून के महीने में भी कोई भी परीक्षा नहीं करा पाएंगे। तो जानते हैं पूरी खबर, वीडियो में बने रहें एंड तक। लॉकडाउन में ढील मिलने पर अधिकतर विभागों का काम धीरे-धीरे रफ्तार पकड़ रहा है, परंतु कर्मचारी चयन आयोग SSC के कार्यों में रफ्तार पकड़ने की आस नहीं है। अगर मई के बाद लॉकडाउन खत्म हो जाता है तब भी SSC जून माह में कोई परीक्षा नहीं करा पाएगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर मई के माह में भी लॉकडाउन खत्म हो जाता है तब भी SSC जो है वो कोई भी परीक्षा नहीं करा पाएगा। लेकिन दोस्तों आप सभी को पता है कि 1 जून से लेकर और 30 जून तक जो है वो लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है। ये बात अलग है कि लॉकडाउन कई चरणों में अनलॉक होगा, लेकिन फिर भी SSC ने बोला है कि हम कोई भी परीक्षा जून के महीने में नहीं करा पाएंगे, ठीक है। तो परीक्षा प्रक्रिया जुलाई व अगस्त माह में शुरू हो पाएगी, इस बीच सिर्फ रुके रिजल्ट जारी हो पाएंगे, ठीक है। तो आपकी जो परीक्षाएं हैं, जैसे कि आपकी स्टेनो है, उसके बाद में SSC CHSL है और भी कई सारी परीक्षाएं हैं, JE की परीक्षा है, वो जो परीक्षाएं होंगी वो जुलाई और अगस्त के माह में शुरू होंगी। लेकिन इस बीच जिनके परीक्षा हो चुकी हैं उनके रिजल्ट हैं वो आपके आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो उन अभ्यर्थियों के लिए कोई भी परेशानी के कारण नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि उनका रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा। जो रिजल्ट रुके हुए थे वो रिजल्ट जून के महीने में भी आ जाएंगे, ठीक है। तो लॉकडाउन के कारण SSC की कई परीक्षाएं स्थगित की गई हैं। इसमें CHSL combined higher secondary level मतलब SSC CHSL 2019 tier 1, JE 2019 paper 1, steno CND 2019 जैसी परीक्षाएं तय तारीख में नहीं हो सकीं।
SSC ने स्थगित परीक्षाएं लॉकडाउन खत्म होने के बाद कराने का निर्णय निर्णय लिया था। तो SSC ने क्या किया था कि जो स्थगित की थी परीक्षाएं कोरोना वायरस के कारण, लॉकडाउन के कारण, उनके लिए लॉकडाउन खत्म होते होने के बाद में कराने का निर्णय लिया था। परंतु मौजूदा स्थिति को देखते हुए लॉकडाउन खत्म होने के तुरंत बाद परीक्षाएं नहीं हो सकेंगी। ठीक है, तो लो दोस्तों लॉकडाउन खत्म हो भी जाता है, मतलब जून के लास्ट में भी, तब भी जो है वो SSC की तरफ से कोई भी परीक्षा नहीं हो पाएगी। क्यों नहीं हो पाएगी वो भी मैं आपके लिए बताने जा रहा हूँ। मौजूदा स्थिति को देखते हुए लॉकडाउन खत्म होने के तुरंत बाद परीक्षाएं नहीं हो सकेंगी। ठीक है, विभागीय अधिकारियों का यह कहना है कि SSC की अधिकतर परीक्षाएं ऑनलाइन होती हैं, उसकी तकनीकी स्तर पर तैयारी करनी होती है। हर परीक्षा की तय तारीख से एक माह पहले उसकी कवायद शुरू की कर दी जाती है। ठीक है, तो दोस्तों SSC का इनके जो अधिकारियों का कहना है कि SSC की जो भी परीक्षाएं होती हैं वो ऑनलाइन होती हैं और उसकी तैयारी जो है वो तकनीकी स्तर पर एक महीने पहले ही, परीक्षा से एक महीने पहले ही शुरू कर दी जाती है, जिसके कारण जो है वो तैयारी इनकी शुरू हो नहीं पाएगी और आपकी जो परीक्षाएं हैं वो जून के महीने में भी नहीं हो पाएंगी। तो ये है दोस्तों पूरी खबर कि आपकी जो जून का महीना जो आ रहा है, जून के महीने में आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होगी रुकी हुई, केवल आपके जो रुके हुए रिजल्ट्स हैं वो आपके लिए मिल जाएंगे। ठीक है, तो इतना ही था इस वीडियो में। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर इसी तरह की आप भी और न्यूज़ चाहते हैं हमारे Channel द्वारा तो आप हमारे Channel को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो चलिए दोस्तों, thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।